लास्ट लेक्चर में हमने डिसकस किया कि किस तरीके से ग्रूप 18 एलिमेंट्स में जनॉन ने सबसे पहले रियक्टिविटी दिखाई जनॉन ने रियक्ट किया और कुछ कंपाउंज बनाएं तो यहां पे हम वहीं कंपाउंज को डिसकस करते जनॉन जो है वो जो जादा इलेक्ट्र नेग्टिव एलिमेंट्स हो गया जैसे फ्लोरीन हो गया ऑक्सिजन हो गया इनके साथ रियक्ट करता है तो यहां पे सबसे पहले हम पढ़ेगे जनॉन और फ्लोरीन के जो कंपाउंज बनते उनके बारे में तो जनॉन और फ्लोरीन आपसमें 3 तुरीके कपाउंज बनाते हैं कि जो में डिसकस करने है यह काना है त्हीं वे दिसकस करने हैं आपस 3 निरी कंपाउंज 3 ऑनन रिप एन छा अ जो है फ्लोराइड नौन टेट्र फ्लोराइट एं उन यग्जाः फ्लोराइट दिज न मन Sab एक्सपरिमेंटल कंडिशन मतलब डिरेक्ली वह आपस में रियक्ट कर जाते है अप्रोपियर्ट कंडिशन में और यह एक्सेस में लिया जाएगा आपस में इसक तरीके से रियक्ट होगा यह जो इसका स्ट्रक्चर होता है कुछ ऐसा यहां पर जो यह जो तीन है इससे क्या पता चल रहा है कि इसकी जो है वो हो जाती है ट्राइगॉनल बाई पराइमिडल जिसे आम ट्राइगॉनल बैय पिरामिडल अब यह कैसे हुआ ट्राइंग हूणल बाई पिरामिडल बेकॉज़ यहां पर देखिए this is forming a triangle ठीक है यह triangle जैसा बन रहा है and triangle की ऊपर एक bond नीचे एक bond so यहां पर एक pyramid बन जाएगा यहां पर एक pyramid बन जाएगा तो यह नहीं trigonal by pyramidal है के नहीं so geometry जो है वो हो जाती है trigonal by pyramidal अगर structure की बात करें तो structure कैसा होता है इसका structure के लिए हम loan pairs जो है उन्हें ignore करेंगे loan pairs को अगर आप हटा दो तो जनान का structure क्या हो जाएगा फ्लोरीन यहां पर और एक फ्लोरीन यहां पर तो इस तरीके से तो एक simple linear structure बन रहा है तो इसका structure क्या हो जाता है linear structure ठीक है structure हो जाता है linear structure geometry है trigonal by pyramidal अब इसके hybridization देखते है hybridization के लिए हमें loan pair और bond pairs को देखना होता है तो loan pair है हमारे पास 3 bond pairs कितने है एक bond यहां पर बन रहा है एक bond यहां पर बन रहा है तो दो bond pairs total इसका hybridization क्या हो जाएगा it becomes sp3 d hybridization ठीक है 1s 3p और 1d so इसका hybridization हो जाता है sp3 d किसका xenon का इसका geometry जो है structure का that is a trigonal by pyramidal और structure specifically अगर हम बात करें तो that is linear next compound है that is the xenon tetrafluoride अब टेटरा फ्लाइड मतलब f4 के case में क्या होगा यहां पर ratio change होगा it becomes 1 is to 5 ratio जहां पर xenon directly react करेंगा 2 f2 के साथ with this specific condition और बनाएगा xenon tetrafluoride अब यह जो tetrafluoride बन रहा है इसका structure कैसा होगा चार fluorines है तो एक यहां पर एक यहां पर एक यहां पर और एक यहां पर तीक है और center में xenon अब यह जो 4 fluorines है यह मिलके square type structure बना रहे है यहां पर square अब इस square के उपर एक lone pair है और square के below मतलब square के नीचे एक lone pair है ठीक है one is above the plane and one is below the plane इस तरीके से इसका जो geometry हो जाता है that becomes octahedral क्या हो जाता है octahedral क्योंग यहां पर एक square आ गया यहां पर एक triangle type structure बनेगा यह एक triangle type जैसा बनेगा और हो जाएगा octahedral लेकिन इसकी structure के अगर बात करें structure क्या हो जाएगा structure के लिए हम lone pairs जो है उन्हें ignore करेंगे तो lone pair को अगर आप हटा दो तो structure क्या बनता है इसका जनन फ्लोरीन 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 एन वन फ्लोरीन यह तो इसका structure क्या हो जाएगा it becomes square planar एक सेंप्ली एक square बन रहा है यहां पर planar में तो square planar हो जाता है इसका structure geometry होगी इसकी octahedral अब इसका hybridization यह hybridization के लिए क्लिए है loan pairs count करने तो loan pair कितने है two loan pair bond pairs कितने है यहां पर bond कितने बन रहे है चार bond बन रहे है okay so four bond pairs and loan pairs are two तो overall कितना हो जाएगा इसका hybridization हो जाएगा sp3 d2 1s 3p और 2d so sp3 d2 hybridization of xenon in case of xenon tetrafluoride इसका structure क्या हो गया structure हो जाता इसका square planar square planar okay next to compound that is the xenon hexafluoride xenon f6 अब यहां पर यहां पर बही डारेक्ट reaction xenon और fluorine का ratio will change it becomes 1 is to 20 but this condition क्या बनाएगा xenon hexafluoride अब यह जो six fluorines है यह किस तरीके से adjusted हो के यहां पर 4 fluorines इस तरीके से one above and one below okay इस तरीके से 6 fluorines आगे अब यह जो center में दिख रहा है इस तरीके से this is what this is one lone pair यहां पर यहां पर हम दिख सकते यह जो lone pair है इसके कारण क्या होता है थोड़ा बर distortion क्रिये रिएट होता है इसके structure में तो इसका structure क्या हो जाता है it becomes distorted कि अब टाहेडर स्ट्रक्चर ठीक है distorted octahedra structure हो जाता है अब distorted क्यों हो रहा है because हम जानते है कि जो lone pair lone pair का repulsion होता है वो maximum होता है जो हम अलोड़ी पढ़ चुके lower classes में के lone pair lone pair आपस पर बहुत ज्यादा repel करते है बहुत ज्यादा repulsion दिखाते है जैसे आपको structure याद होगा water molecule का कैसा होता है bent structure होता है कि नहीं क्यों यहां पर दो बड़े-बड़े loan pairs बैठे है इनकी वज़े से यह bent structure हो जाता है नहीं तो यह स्ट्रेट ही होना चाहिए इसके बाद आया loan pair bond pair and lastly bond pair bond pair उसका बहुत कम होता है सो यहां पर क्यूंकि एक loan pair आ गया दो bond pairs के बीच में तो उसके वज़े से थोड़ा बहुत distortion create हो रहा है अब यह जो loan pair arranged है यह किस तरफ है एक फ्लोरीन का bond यहां पर एक फ्लोरीन का बाद यहां पर इस तरीके से एक ट्राइंगल बन रहा है इस ट्राइंगल के सेंटर में है यह loan pair चाहिए आई होप यह आप विजुलास कर पार रहे है यहां पर भी यह जो कि बात करते है तो hybridization के लिए loan pairs कितने है यहां पर जिस्ट one loan pair bonding pairs कितने है छे फ्लोरीन के साथ यह bond बना रहा है तो 6 फ्लोरीन इस तरीके से overall कितना हो जा रहा है इसका hybridization it becomes sp3 d3 hybridization ठीक है किसका xenon का in case of xenon hexafluoride so xenon hexafluoride के case में जो structure हो जा रहा है that is distorted octahedral and joh hybridization and that is sp3 d3 xenon hexafluoride can also be prepared by the interaction of xenon tetrafluoride and o2f2 इन दोनों को भी जब हम आपस में रियाग करेंगे तो क्या बनाएगा यह xenon hexafluoride बना सकता है अब xenon difluoride tetrafluoride and hexafluoride nature में कैसे होते हैं यह colorless crystalline solids होते हैं and बहुत इसली बहुत तुरंत sublime कर जाते हैं at 298 Kelvin they are powerful fluorinating agents मतलब क्यूंकि इनके पास fluorine है they are very strong powerful fluorinating agents यह किसी भी compound बहुत प्ना fluorine add कर सकते हैं so they are good fluorinating agents they get readily hydrolyzed even by traces of water पानी के थोड़ बहुत तुरंत तुरंत हैं कर जाते हैं like example we have xenon difluoride it is hydrolyzed to give xenon hydrogen fluoride and o2 इस तरीके से hydrolyzed होके xenon hydrogen fluoride and o2 देता है xenon difluoride and tetrafluoride क्या है इसका structure linear and square planar hexafluoride के case में हैं क्योंकि 7 electron pairs आ रहे हैं मतलब 6 bonding pair and 1 lone pair तो इसका structure हो जादा है distorted octahedral that we just discussed xenon fluorides react with fluoride ion acceptors to form cationic species and fluoride ion donors to form fluoroanines मतलब यह जो xenon fluorides है यह जो acceptors है fluoride ion के उनके साथ form करता है और क्या बनाता है cationic species बनाता है that is positive charge and fluoride ion donors जो है उनके साथ बनाता है अनायनिक मतलब फ्लोर अनायन्स बनाएगा so that is about xenon fluorides अब xenon और oxygen के compounds xenon और oxygen के compounds में hydrolysis of xenon tetrafluoride and hexafluoride with water gives xenon trioxide यह कैसे बन रहा है hydrolysis हो रहा है जब tetrafluoride और hexafluoride जो xenon के और है जब इनका hydrolysis होगा पानी के साथ तो it gives xenon trioxide यहां पर xenon tetrafluoride के जब hydrolysis होगा तो it will give यह similar hydrolysis compounds जखते है जैसे xenon आगया hydrogen fluoride आगया and O2 आगया यहां पर एक चीज नहीं आड़ी that is xenon trioxide then xenon hexafluoride के case में भी xenon trioxide and HF this xenon hexafluoride जो है जो hydrolysis दिखा के this trioxide बना रहा है xenon का यह तुरत एक ही step का reaction नहीं है यहां पर कुछ steps आते है बीच में जैसे xenon hexafluoride जो है वो सबसे पहले एक water molecule के साथ react करेगा and it will form xenon oxygen F4 okay यह क्या बना this is xenon oxytetrafluoride ठीक है पहले step में यह बना दूसरे step में क्योंकि हमर बास 3 moles H2O है तो एक step में तो यह बन गया दूसरे step में जब यह वापस पानी के साथ react करेगा this is xenon oxytetrafluoride जब दुबारा यह react करेगा तो यह क्या बनाएगा it forms xenon O2 F2 this is what this is xenon dioxydifluoride ठीक है अभी यह dioxydifluoride बना यहां पर side product में HF भी बन रहा है I'm not writing it due to lack of space okay यह जो बना यह वापस दुबारा H2O के साथ react करेगा तो क्या अभी भी एक mole बाकी है एक यहां पर use हुआ एक यहां पर and lastly this one तो यह जो xenon dioxydifluoride है यह दुबारा पानी के साथ रियाग करके क्या बनाएगा हमारा main compound that is xenon trioxide with HF okay so इस तरीके से यह step by step में reaction होता है ऐसा नहीं कि एक ही में reaction हो गया next is the partial hydrolysis of xenon hexafluoride gives oxy fluoride जैसे xenon oxytetrafluoride हो गया then xenon dioxydifluoride हो गया यह हमने अभी देखा कि किस तरीके से step by step हो रहा है यह वही उसके जैसा ही reaction है so xenon hexafluoride पानी के साथ में लिके क्या बनाएगा xenon oxytetrafluoride उसी तरह जब टू मोल्स आएगा हमने step by step देखा कि जब 1H2 हो रहेगा तो क्या बनाएगा दिन दूबारा जब पानी के साथ रहेगा तब क्या बनाएगा so this is 2 moles of H2O that is xenon dioxide difluoride xenon trioxide it is a colorless explosive solid with a pyramidal molecular structure जो xenon trioxide है that is over here कैसा structure होता है इसका pyramidal molecular structure होता है then xenon oxytetrafluoride that is this one that is square pyramidal यह कैसा होता है colorless volatile liquid होता है जिसका structure हो गया square pyramidal structure and this is that xenon hexafluoride this is a xenon tetrafluoride with square planar structure and the linear structure of xenon difluoride now comes the uses कि group 18 के जो elements है इनका use कहा कहा होता है helium जो है very first यह काफी popular इसका use है that helium balloons यह काफी लोगों ने देखा होगा helium जो है वो light non inflammable है इस वज़े से it is used in filling balloons for meteorological observations then gas cooled nuclear reactors में भी यह use होता है liquid helium जो है उसे cryogenic agents के तौर पे यूज किया जाता है cryogenic जो एक ब्रांच है जो बहुत ही low temperature पे work करता है okay so बहुत ही थंडा temperature होता है वहां पे वहां पे helium को यूज किया जाता है it produce and sustains powerful superconducting magnets which form an essential part of modern NMR spectrometers okay that is nuclear magnetic resonance यह जो है यह MRI systems में काफी आपने देखा होगा मतलब जो इस type का MRI होता है जो scanning होती है accidents यह कोई भी cases में बिमारियों के cases में यह वहां पे यूज होता है it is used as a diluent for oxygen in modern diving apparatus जो divers होते है undersea जो dive कर रहे है उनके लिए cylinders अपने देखा होगा वह काफी heavy cylinders carry करते है तो उसमें वह diluent के तौर पे भी use होता है because उसकी जो solubility होती है ना पानी में वह कम होती उसके वज़े से then neon neon का तो काफी use है काफी trending है neon तो so neon is used in discharge tubes and fluorescent bulbs for advertisement जो एकदम टिंटम आते advertisements होते है lightning and all वहाँ पर नियोन काफी होता है neon bulbs जो होते हो बोटानिकल गार्डन होके दिन greenhouses जो बन रहे है उन सब में भी काफी होता है argon it is mainly used to provide an inert atmosphere काफी experiments जो class 11th में अप लोग ने पढ़ा होगा discharge tube experiment etc उन सब में जो inert atmosphere देना होता है उसके लिए argon को यूस किया जाता है so it is usually used mainly to provide an inert atmosphere in high temperature metallurgical processes जापे welding हो गया या या लोई के लिए हो गया दिन also for electric bulbs electric bulb जो होते है असा जो structure है electric bulbs का उसके अंदर जो filament के अराउंड भी जो environment देना होता है वहाँ पर भी नहीं यूस किया जाता है then in the lab for handling substances that are air sensitive जो air sensitive substance in lab जो यूस किया जाता है during practicals and experiments वहाँ भी इसे यूस किया जाता है then there are no significant uses of xenon and krypton xenon और krypton का इतना कुछ major use नहीं है they are used in light bulbs जो special purpose के डिजाइन किया जाता है वहीं पर सिर्फ यूस होता है